Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Vivo V23 Pro 5G के फ़ोन में रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और डेली डाटा यूजेज को अपने नोटिफिकेशन बार में कैसे शो करेंगे। आप लोग देख सकते हैं आपने कितना एमबी यूज कर लिया है और इंटरनेट स्पीड क्या है। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है नेट स्पीड इंडिकेटर। यही एप्लीकेशन दिखाई देगा। एक एमबी से भी छोटा एप्लीकेशन है, आप इसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं। पाँच मिलियन से ज़्यादा लोग डाउनलोड कर चुके हैं और आप भी अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लीजिए और इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है और ऑटोमेटिक सबसे पहला ऑप्शन ऑन हो जाता है। अगर आपके फ़ोन में ऑन नहीं होता तो इसको ऑन कर लीजिए और जैसे ही ये ऑप्शन आपके फ़ोन में ऑन होगा कस्टम यानी कि डिफ़ॉल्ट रूप में, और तैसे ही आप लोग अपने जो है नोटिफिकेशन बार को स्लाइड करेंगे तो यहाँ पे देख पाएंगे रियल टाइम नेटवर्क स्पीड दिखा रहा है, लेकिन जो है डाटा यूजेज नहीं दिखा रहा है। आगे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ क्या सेटिंग करनी होती है। यहाँ पर देख सकते हैं रियल टाइम नेटवर्क स्पीड है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है, daily data usage का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको ऑन कर लेना है। जैसे इसको ऑन करेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कितना एमबी हमने यूज कर लिया, यहाँ पे दिखा रहा है। जितना एमबी आगे हम यूज करते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक शो होता जाएगा और इसको ऑफ कर देंगे तो यहाँ पे नहीं दिखाई देगा। इसको आपको अपने फ़ोन में ऑन करके रख लेना है। इसके बाद है डेली वाईफाई यूजेज। अगर आप चाहते हैं वाईफाई से आपने कितना एमबी यूज किया है तो इसको यहाँ से ऑन करके देख सकते हैं आपने वाईफाई से कितना एमबी यूज किया है। यहाँ पर आप लोगों को पूरा डिटेल देखने को मिल जाती है। तो गाइस ये जितने भी एप्लीकेशन सॉरी जो है ऑप्शन हमने बताए हैं, इन एप्ली जो है ऑप्शन को आपको अपने फ़ोन में ऑन करके रखना, तभी ये प्रॉपरली वर्क करता है। और एक बार इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लेते हैं, आपको जो है आप हमेशा देख पाएंगे और ये सेटिंग करने के बाद हमेशा देख पाएंगे कि रियल टाइम नेटवर्क स्पीड और डेली डाटा यूजेज क्या है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।